आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
कोरोना संक्रमण अभी हाल फिलहाल थमता नहीं दिख रहा है। आगरा में ये संक्रमित मरीजों की संख्या 400 के करीब पहुंच गई है। मंगलवार सुबह 12 केस की रिपोर्ट आई है। प्रशासन ने इनमें से तीन को रिपीट बताते हुए नौ नए मरीज की पुष्टि की है। इस तरह मंगलवार को कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर तीन सौ अट्ठानबे हो गई है। इससे पहले सोमवार को दिन भर में 16 नए केस सामने आने के बाद आगरा में तीन सौ नवासी का आंकड़ा पहुंचा था। उसके सापेक्ष अभी ठीक होने वाले लोगों की संख्या कम ही है। आगरा में अब तक चौसठ लोग सही होकर घर लौट चुके हैं। ताजनगरी में बारह लोगों की मौत भी हो चुकी है। मंगलवार को जिन लोगों की टेस्ट रिपोर्ट आई है, उनके सैंपल जांच के लिए चौबीस और पच्चीस अप्रैल को भेजे गए थे। डायलिसिस करा रहे गुर्दा रोगी फल विक्रेता में पुष्टि। एक हॉस्पिटल में डायलिसिस करा रहे गुर्दा रोगी सहित सोमवार सुबह आठ में कोरोना की पुष्टि हुई है। ताजगंज क्षेत्र के अस्पताल में दो महीने से हर सप्ताह दो बार अड़तीस साल के बेलनगंज निवासी गुर्दा मरीज की डायलिसिस हो रही है। वो डायलिसिस से पहले जिला अस्पताल में जांच कराने पहुंचे। वहां स्क्रीनिंग में कोरोना के लक्षण न होने पर सैंपल लिए बिना उन्हें वापस कर दिया। उसके बाद दोबारा तेईस अप्रैल को डायलिसिस से पहले जिला अस्पताल गए, वहां उनके सैंपल लिए गए। हॉस्पिटल में उनकी डायलिसिस कर दी गई। उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आने पर खलबली मच गई। हॉस्पिटल के डायलिसिस सेंटर में काम करने वाले कर्मचारियों को क्वारंटाइन किया गया है। डायलिसिस सेंटर को सैनिटाइज कराया गया है। इनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं सिकंदरा थोक मंडी के 45 साल के नारायण यमुनापार निवासी थोक फल विक्रेता की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। उनके स्वजनों को क्वारंटाइन किया गया है। इसी तरह से 40 साल के बोदला निवासी मरीज को तेज बुखार के साथ सांस लेने में परेशानी हो रही थी। इनकी रिपोर्ट भी पॉजिटिव है। आगरा में संक्रमण को रोकने के लिए जिला प्रशासन ने फल और सब्जी विक्रेताओं की सैंपलिंग का निर्णय लिया है। जिलाधिकारी और एसएसपी ने ताजगंज इलाके में लगने वाली सब्जी मंडी में डोर स्टेप डिलीवरी के सब्जी विक्रेताओं को टी शर्ट, मास्क, सैनिटाइजर वितरित किए और उन्हें ट्रेनिंग भी दी गई। अब अट्ठाईस दिन तक संदिग्ध किए जाएंगे क्वारंटीन। संदिग्धों को पहले इक्कीस दिन के लिए क्वारंटीन किया जाता था। अब अट्ठाईस दिन तक क्वारंटीन सेंटर में इन लोगों को रखा जाएगा। संदिग्ध जब क्वारंटीन सेंटर में लाए जाते हैं तो उनकी पहली सैंपलिंग लाते समय की जाती है। दूसरी सैंपलिंग का प्रावधान अट्ठारह दिन बाद का है। ये दोनों सैंपलिंग नेगेटिव आने पर अट्ठाईस दिन का कोरम पूरा करने के बाद उन्हें घर भेजा जाता है। सोमवार रात पाँच हुए डिस्चार्ज। कोरोना की जद में आए पांच और मरीज ठीक हो चुके हैं। इनकी दूसरी रिपोर्ट नेगेटिव आने पर इन्हें हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर घर भेज दिया गया। Vijay Baghel, Sea News, Agra.